हेलो दोस्तों, तो क्या आपको भी computer बिल्कुल चलाना नहीं आता है और आप भी computer को शुरुआत से चलाना सीखना चाहते हैं? तो दोस्तों हमारे इस यूट्यूब चैनल पर फ्री ट्रेनिंग कोर्स की सीरीज़ को देखकर आप भी एक हफ्ते के अंदर beginner से expert बन जाएंगे। तो दोस्तों आज के समय में computer प्रोफेशनल्स की मांग हर एक क्षेत्र में है। अगर आपको computer के अंदर M S Word, Excel, PowerPoint और टैली जैसे प्रोग्राम को चलाना आता है तो दोस्तों आप किसी भी ऑफिस में computer ऑपरेटर का जॉब आराम से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको वेब डिज़ाइनिंग या डिजिटल मार्केटिंग और कोडिंग जैसे क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो आप basic computer skills को जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है। ये हमारे computer ट्रेनिंग की सीरीज़ का पहला वीडियो है। अगर आप इसको पूरा देखते हैं तो आपको computer को ऑन ऑफ करना, प्रोग्राम को ओपन करना, प्रोग्राम को मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज करना, और इसके साथ दोस्तों start menu क्या होता है, taskbar कहाँ होता है, taskbar क्या होता है और computer या लैपटॉप को इंटरनेट से कैसे कनेक्ट करते हैं, इन सभी तमाम चीज़ों की जानकारी आपको इस एक वीडियो के अंदर हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जाके जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दें।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे हमारे सामने computer का पूरा सेटअप रखा हुआ है। चलिए दोस्तों आज हम computer के इंट्रोडक्शन से ही वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों हमारे computer के यूपीएस के बारे में। computer में यूपीएस जो है दोस्तों हमारे बैटरी बैकअप के रूप में काम करता है। मान लीजिए आप computer पे कोई भी कार्य कर रहे हैं किसी फाइल पर और आपके घर की लाइट अचानक से कट जाती है, तो दोस्तों इस केस में आप उस फाइल को सेव नहीं कर पाएंगे और आपका भारी नुकसान भी हो सकता है। अगर दोस्तों आप computer में यूपीएस का यूज़ करेंगे तो ये कुछ टाइम तक दोस्तों आपके computer को ऑन रखता है। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे computer में computer के मॉनिटर के बारे में। तो computer में मॉनिटर जो है वो डिस्प्ले के रूप में कार्य करता है। हम इस पर जो भी कार्य करते हैं ये हमारा इसी पे computer के मॉनिटर पे ही शो होता है। तो दोस्तों इसके बाद आता है हमारा सीपीयू, जो कि computer में ब्रेन माना जाता है। एक्चुअली दोस्तों होता भी है। computer के हमारे जो भी इंटरनल पार्ट होते हैं जैसे कि मदरबोर्ड, रैम कार्ड, एसएसडी और ग्राफिक कार्ड इत्यादि दोस्तों हमारे computer के सीपीयू में ही पाए जाते हैं। इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे कीबोर्ड के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में कीबोर्ड का ज़्यादा कुछ भूमिका नहीं है, लेकिन दोस्तों आगे आने वाले वीडियो में हम कीबोर्ड के बारे में डीपली बात करेंगे। अब हम दोस्तों आपको बताएंगे ये है हमारा माउस। इसमें दोस्तों आपको दि-, दिख रहा होगा ये इसमें हमारे दो बटन होते हैं, एक स्क्रॉल व्हील होता है, ये हमारा राइट बटन हो गया, ये लेफ्ट बटन है, ये बीच में जो है ये स्क्रॉल व्हील होता है। तो दोस्तों चलिए अब हम आपको बताएंगे कि हम computer को ऑन कैसे करते हैं। तो दोस्तों ये हमारा जो प्लग होता है इसको हम अपने पावर स्विच में लगाते हैं। उसके बाद दोस्तों हम अपने यूपीएस में एक बटन होता है हमारे यहाँ यूपीएस के इस बटन को प्रेस करते हैं तो हमारा यूपीएस ऑन हो जाता है। इसके बाद दोस्तों हमारे सीपीयू में एक यहाँ पे पावर बटन होता है, इसको हम ऑन करेंगे तो हमारा जो मॉनिटर डिस्प्ले है ये ऑन हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम इसको ऑन करने के बाद आपको वीडियो में आगे मिलते हैं।
तो दोस्तों computer के ऑन होने के बाद जो हमारा सबसे पहला इंटरफेस होता है इसको हम desktop स्क्रीन कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको कुछ आइकन्स आपको देखने को मिल जा रहे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे computer या फिर पीसी में हमारे जो भी प्रोग्राम्स या फिर ऐप होते हैं वो इन सभी के शॉर्टकट होते हैं। तो दोस्तों अब हम जानेंगे कि हमारे computer या फिर पीसी के अंदर taskbar कहाँ होता है, इसमें कौन कौन सी सेटिंग आती है और उनका क्या क्या यूज होता है। तो हमारे माउस के कर्सर को आप ध्यान से देखते रहिएगा। यहाँ से यहाँ तक की एरिया को दोस्तों हम taskbar कहते हैं। यहाँ से यहाँ तक की एरिया को taskbar कहा जाता है। तो दोस्तों taskbar के अंदर सबसे पहला आने वाला सेटिंग स्टार्ट बटन होता है। दोस्तों स्टार्ट बटन को ओपन करने का हमारे पास दो तरीके होते हैं। सबसे पहला एक तो माउस को माउस के कर्सर को ले जाकर यहाँ पे क्लिक करते हैं, लेफ्ट बटन को क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये ओपन हो जाएगा और दोबारा यहीं से क्लिक करेंगे तो ये हमारा बंद हो जाएगा। अब दोस्तों दूसरा तरीका हमारा क्या होता है, हमारा दूसरा तरीका है हम अपने कीबोर्ड के में विंडोज़ के बटन को क्लिक करेंगे तो हमारा स्टार्ट बटन ओपन हो जाएगा और दोबारा विंडोज़ के बटन के क्लिक करेंगे तो ये हमारा बंद हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हम देखेंगे कि यहाँ हमारा नीचे कुछ हमारे सेटिंग्स दिख रहे हैं। हमारा जो सबसे लास्ट में सेटिंग है पावर बटन, यहाँ पे दोस्तों क्लिक करेंगे तो हमारे कुछ और सेटिंग्स ओपन हो जाएंगे। जैसे कि दोस्तों हमारे सबसे पहला सेटिंग है स्लीप। ये हमारा दोस्तों जैसे कि होता है हम अपने स्क्रीन को टर्न ऑफ करना चाहते हैं कुछ समय के लिए, जैसे हम अचानक से कहीं जाना चाह रहे हो, कहीं जा रहे हैं तो हम अपने स्क्रीन को टर्न ऑफ कर देते हैं। और इसको टर्न ऑन करने के लिए दोस्तों सिंपली अपने कीबोर्ड में किसी भी की को प्रेस करेंगे तो हमारा स्क्रीन जो है टर्न ऑफ हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारा दूसरा आता है अपडेट एंड शटडाउन। इसको हम जब हमारा सिस्टम को अपडेट करना और उसके बाद शटडाउन करना हो तो इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा जो सिस्टम है वो अपडेट और शटडाउन दोनों एक साथ हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों है तीसरा ऑप्शन हमारा शटडाउन। अगर इस पर प्रेस करेंगे तो हमारा जो computer है वो शटडाउन हो जाएगा। इसके बाद आता है अपडेट एंड रीस्टार्ट। अगर हमको अपने सिस्टम को अपडेट और रीस्टार्ट करना हो इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो हमारा जो computer है वो अपडेट एंड रीस्टार्ट एक साथ दोनों हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आता है रीस्टार्ट। रीस्टार्ट पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये हमारा जो सिस्टम ये रिबूट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हमारा जो ऑप्शन है ये हमारा टाइप here to search जो यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा होगा हमारे माउस के कर्सर पर। तो दोस्तों यहीं से हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से हमको दोस्तों अगर हमको किसी भी प्रोग्राम को तुरंत लेकर आना हो तो यहाँ पे सर्च कर लेंगे प्रोग्राम या फिर सेटिंग्स को, तो तुरंत हमारे स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इसके बाद देखने को मिल जा रहा होगा टास्क व्यू। यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों हमने अपने पिछले दिनों में मतलब पिछले समय में जो कुछ भी ओपन किया है, जिस भी प्रोग्राम या जिस भी फाइल को ओपन किया था वो हमारा सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ जाता है हमारा क्विक लॉन्चर। जैसे ही यहाँ पे हम देख सकते हैं यहाँ पे हम जो भी प्रोग्राम को ज़्यादा यूज़ करते हैं वो वहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाता है। नहीं तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो भी प्रोग्राम रहा है इसको हम पिन किए हुए रहते हैं। जैसे हम दोस्तों पिन का क्या होता है, किसी भी प्रोग्राम को पिन कैसे करते हैं, यहाँ पे हम किसी भी प्रोग्राम के ऊपर जाते हैं दोस्तों, राइट क्लिक करते हैं, उसके बाद यहाँ पे पिन टू taskbar करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे वो प्रोग्राम शो होने लगता है। तो दोस्तों ये होता है कि मतलब हम अपने किसी भी प्रोग्राम को taskbar में कैसे पिन करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आगे देखने को मिल जा रहा होगा कि हमारा मतलब वेदर कितने डिग्री सेल्सियस तक जाता है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा कुछ एरो टाइप देखने को मिल जा रहा है। यहाँ पर हम किसी भी सेटिंग्स या फिर किसी भी फंक्शन को जब हाइड करके रखते हैं तो दोस्तों यहीं से उसको हम ओपन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे माइक का सिंबल बना हुआ है। ये मैंने अपने computer में माइक यूज़ कर रहा हूँ, इसी वजह से ये माइक का सिंबल बन रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे चार्जिंग का सिंबल आ रहा है। यहाँ से हम अपने computer में देख सकते हैं कि हमारा computer कितने परसेंट चार्ज है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इंटरनेट का जो सिंबल वो बना हुआ है। अब हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ से हम वाईफाई के ऑप्शन पे जाएंगे तो हमारा जो भी वाईफाई रहेगा यहाँ से हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं, अपने इंटरनेट से हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगला जो हमारा सेटिंग वो आता है स्पीकर वॉल्यूम। यहाँ से हम क्लिक करेंगे तो अपने वॉल्यूम को, अपने सिस्टम के वॉल्यूम जो होता है इसको हम अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आता है हमारा डेट एंड टाइम। यहाँ से दोस्तों हम अपने डेट एंड टाइम को भी सेट कर सकते हैं। इसके बाद आता है हमारा नोटिफिकेशन एरिया। तो दोस्तों ये मैसेज का जो सिंबल बना हुआ है ये हमारा नोटिफिकेशन एरिया होता है। सिंपली यहाँ से हम जो हमारे सिस्टम में, हमारे computer में जो कुछ भी नोटिफिकेशन आया हुआ होता है यहीं से हम इसको चेक करते हैं। तो दोस्तों एक और लास्ट चीज़ में जो मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो के अंतर्गत, तो दोस्तों हम आप, आपको बताना चाहता हूँ कि प्रोग्राम को ओपन और प्रोग्राम को मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज कैसे करते हैं। तो दोस्तों जैसे हम यहाँ पे किसी भी प्रोग्राम को ओपन कर ले रहे हैं, जैसे दोस्तों यहाँ पे हम आपको सर्च कर दे रहे हैं नोटपैड, यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ से दोस्तों मैं नोटपैड प्रोग्राम को ओपन कर ले रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नोटपैड प्रोग्राम हमारा कुछ डिफॉल्ट ऐसे ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों ये हमारा जैसे प्रोग्राम है इसको हम पहले मिनिमाइज़ करेंगे, पहले हम इसको मैक्सिमाइज़ करेंगे। तो ये हमारा दोस्तों प्रोग्राम यहाँ से इसको हम मैक्सिमाइज़ करते हैं, यहाँ से हम इसे मिनिमाइज़ करते हैं। जो हम मिनिमाइज़ करेंगे तो हमारा taskbar में आ जाएगा। फिर यहाँ से इसको ओपन करें, क्लिक करेंगे तो हमारा फुल स्क्रीन पे आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों ये हमारा मिनिमाइज, यहाँ पे हमारा मैक्सिमाइज और रिस्टोर है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों जो हमारा जो क्रॉस का निशान हुआ है इस पर हमारा जो प्रोग्राम होता है ये क्लोज हो जाता है। यहाँ पे जब मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूँगा तो हमारा प्रोग्राम क्लोज हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हमने बहुत कुछ सीखा, जैसे कि computer को ऑन ऑफ करना, प्रोग्राम को ओपन करना, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज करना। उसके बाद taskbar कहाँ होता है, taskbar के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं। उसके बाद दोस्तों start menu क्या होता है, स्टार्ट बटन कहाँ होता है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक को वॉच किया है तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करना और अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं हमारे चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है। तो दोस्तों जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया उनको दिल से धन्यवाद, और जो जिन्होंने नहीं किया वो दोस्तों जाके जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज नहीं लगता, जाके दोबारा चेक करें और आपने किया है या नहीं किया। अगर नहीं किया है तो ज़रूर से कर लें और अपने दोस्त, रिश्तेदार, भाइयों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं हम इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।